हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, मैं डॉक्टर श्वेता और आज मैं बात करने वाली हूँ aligners के बारे में। ठीक है, आपके टेढ़े मेढ़े दांत हैं और आप इसलिए ही ट्रीटमेंट नहीं कराना चाहते क्योंकि आप वो तार वाला ट्रीटमेंट नहीं चाहते हैं, तो बिल्कुल ये वीडियो आप लोगों के लिए है। या आपके घर में किसी के दांत टेढ़े मेढ़े हैं, दांतों में गैप है, तो ये वीडियो बिल्कुल आज तक देखिएगा, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप इस तरह की दांतों की समस्याओं को कैसे ठीक कर सकते हैं विदाउट मेटल ब्रेसेस। तो aligners का मतलब सबसे पहले क्या होता है कि जो एक लाइन में सब दांतों को अलाइन कर दे, दांतों को एक लाइन में लेके आ जाए, उसको aligners कहा जाता है। और ये aligners मतलब ये होते हैं इनविजिबल, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स को जब हम बात करते हैं तो समझाते हैं कि आपको दांत का ट्रीटमेंट करा लेना चाहिए टेढ़े मेढ़े दांतों का, क्योंकि आपके लुक्स एकदम अच्छे हो जाएंगे। बट वो यही कहते हैं कि आ, वो तार दिखते हैं, मेटल ब्रेसेस हमें पसंद नहीं है, इसलिए ये जो दांत टेढ़े मेढ़े हैं वो ही चलने दीजिए। तो आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि इस तरह के ब्रेसेस आते हैं जो कि इनविजिबल होते हैं, जिसे invisible aligners कहा जाता है, इनविजिलाइंस होते हैं, जो कि अगर आप यूज़ करते हैं तो वो बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं। तो डेंटिस्ट सबसे पहले आपके दांतों को चेक कर लेते हैं और उसके बाद उनको स्कैन किया जाता है दांतों को, आपको वो स्कैन को दिखाया जाता है, समझाया जाता है कि इस तरह से आपके दांत की पोजीशन है। हर बार स्कैन हर स्टेप्स के बाद लिया जाएगा, सेट ऑफ ट्रेस बन के आती हैं, वो आपको यूज़ करना होता है और आपको पता चलेगा कि कैसे कैसे दांतों में इंप्रूवमेंट होता जाता है। और इसको यूज़ करना बहुत आसान होता है क्योंकि इसमें क्या होता है कि पेशेंट खुद से इसे पहनता है। तो अब हम बात करेंगे कि मेटल ब्रेसेस और इसमें क्या अंतर है, क्यों ये ज़्यादा बेटर है। एक्चुअली इसके फ़ायदे बहुत सारे होते हैं। पहली चीज़ तो ये तार उसमें दिखता नहीं, जैसे कि मेटल ब्रेसेस में ब्रेसेस लगते हैं, वायर हो जाता है और फिर लास्टिक्स होते हैं, तो वो अच्छा नहीं दिखता है। इनविज़लाइन में ये दिक्कत नहीं, प्लास्टिक के होते हैं, सिंपली इसमें इस तरह की कोई भी चीज़ यूज़ नहीं होती है, तो लुक्स बहुत अच्छे रहते हैं। सेकंड, इसमें दांतों की साफ़ सफाई अच्छे से हो सकती है क्योंकि जो इनविज़लाइन होते हैं, जो aligners होते हैं, उन्हें मैक्सिमम टाइम पहनना होता है, 20 से 22 आवर्स के लिए इसको पहनना होता है। सिर्फ खाना खाते वक्त और ब्रश करते वक्त इसको निकालना होता है, तभी इसका रिजल्ट मिलता है। खाना खाते हैं तो आप उसके बाद देखते हैं कि खाना फंसता है, खाना चिपकता है, तो साफ़ सफाई अच्छे से हो जाती है, जो उसमें होना मुश्किल होती है। थर्ड थिंग, खाना खाते हुए कुछ भी फंसता है तो निकालने में दिक्कत होती है, इसमें ऐसा होता ही नहीं क्योंकि ये निकाल दिया जाता है और फिर खाना खाया जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि इससे खाना खाना भी बहुत आसान हो जाता है और चीज़ें फंसती भी नहीं है, अनाज फंसता भी नहीं है। चौथा कि जब भी आप देखेंगे कि आप खुद से इसको कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब अगर उसमें क्या होता है कि अगर आपने मेटल ब्रेसेस लिए तो डेंटिस्ट ही फिर आपको बुलाते हैं विजिट पे और फॉलोअप लिए जाते हैं और जो भी एडजस्टमेंट होते हैं वो डेंटिस्ट करते हैं। इसमें आपको खुद से पहनना है, खुद से निकालना होता है, ये बहुत ज़्यादा ईजी होता है। तो ये फ़ायदे रहे invisible aligners के।
अब इसमें क्या होता है कि आपको लगेगा कि किस तरह से ये वर्क करते हैं। एक्चुअली इसमें बहुत तरह के टाइप्स होते हैं। पहला जो फुल माउथ aligners, मतलब पूरे ही मुंह में दिक्कत है, टेढ़े मेढ़े हैं दांत, गैप्स हैं, तो पूरे मुंह के लिए सेट दिया जाता है। अब बात आती है सेट जो दिया जाता है वो कैसे दिया जाता है। एक्चुअली इसमें ट्रेस का सेट होता है, वो कम से कम पेशेंट को 20 ट्रेस से लेकर के 40 ट्रेस का सेट आता है। डिपेंड करता है कि पेशेंट के दांत की कंडीशन कैसी है, उसका एज कैसा है, डिपेंड करता है पेशेंट टू पेशेंट। तो लगभग मैंने आपको रेंज बता दी कि कम से कम 20-25 ट्रेस से लेकर के 40 ट्रेस या उससे ज़्यादा भी कभी-कभी ट्रेस का सेट यूज़ होता है। हर बारी ट्रे यूज़ की जाती है, 15 से 20 दिन के लिए एक ट्रे को, एक सेट को यूज़ किया जाता है। उसके बाद फिर वापस से स्कैन करके सेकेंड आपको दे दी जाती है ट्रेस। तो इस तरह से बना बना के ट्रेस आपको मिलती जाती हैं जो आपको पहनना होता है रेगुलरली, सिंसियरली। उसके बाद सेकेंड आता है शॉर्ट टर्म aligners. उसमें क्या होता है कि जैसे कि आपको सिर्फ आगे के दांतों में गैप है, आगे के दांतों में टेढ़ा मेढ़ापन है, तो वो उतने से एरिया में सामने वाले दांतों के लिए शॉर्ट टर्म aligners काम आते हैं। थर्ड आता है पार्शियल aligners, मतलब कि सिर्फ एक दो दांतों के बीच में गैप, एक दो दांतों में टेढ़ापन है, तो उसके लिए पार्शियल aligners होते हैं। और लास्ट होता है टीन aligners. टीन aligners मतलब कि जो बच्चे होते हैं, जो टीनेजर्स होते हैं, उनमें भी ये पहना जा सकता है और इसका रिजल्ट अच्छा होता है। अगर आप दांतों का ट्रीटमेंट aligners से करवाते हैं तो इसमें कम से कम एक साल से लेकर के डेढ़ से दो साल तक का समय आसानी से लग जाता है और डिपेंड करता है कि आपका एज क्या है और आपका किस तरह के दांतों का कंडीशन रहा है। अब Cost की बात करें, जो Cost होता है वो भी बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, कौन सी कंपनी डेंटिस्ट ने aligners की यूज़ की है, कितना सीवियर आपका केस था, कैसा आपका केस था, उस पर डिपेंड करता है। और उसके अलावा लोकेशन ऑफ the clinic कहाँ है, डेंटिस्ट का कितना एक्सपर्टाइज है। तो फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि इसका खर्चा वन लाख से लेकर के थ्री लाख रुपीज़ तक का हो सकता है। तो ज़रूर से अगर आप इस वजह से ट्रीटमेंट नहीं करा रहे हैं कि तार वाला ट्रीटमेंट नहीं कराना है, तो आप इस ट्रीटमेंट के लिए जा सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन आपको अगर रहता है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में लिखिए, उसका जवाब हम जल्द से जल्द देंगे। अगर वीडियो हेल्पफुल लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।